हेलो दोस्तों वेलकम बैक टो दा चैनल कॉमर्ची रोस क्लासेज और आज हम कंटिन्यू करेंगे अपने मैंजमेंट अकाउंटिंग के साथ मैंजमेंट अकाउंटिंग में हम लोग टॉपिक कर रहे थे decision making and variable costing और उसका एक last concept बचा है operate और shutdown ये वाला concept करेंगे अब ध्यान से मेरे साथ बने रहे इस वीडियो के उपड़ ध्यान से देखा करो वीडियो को ठीक है एक अच्छा relationship बना रहता है आपके बीच में और मेरे बीच में ठीक है और ये काफी ज़्यादा जरूरी है और बात करते हैं अगर आपने पीछे की अभी तक वीडियो को नहीं देखा है तो बच्चों यहां पर आई बटन पर क्लिक करो पर देखो आई बटन आ रहा होगा आई बटन पर क्लिक करो वहां पे पीचे के सारे lectures को क्या कर लो आप लो खतम कर लो ठिक है आई बटन पर क्लिक करके पीचे के सारे lectures को देख लो और इसके साथ continue करना because अगर आपने इसी वीडियो के साथ start करा तो आपको ये वाली वीडियो समझ में नहीं आएगी ठीक है ना तो इसलिए sequence wise देखो I guess अभी 22 lecture हमारे हो चुके है तो पीछे के सारे lectures को देखो और फिर continue करणा है इस वाले lecture के साथ आपको 100% समझ में आएगा नहीं समझ में आता तो नीचे comment करा करो के सर हमें नहीं समझ में आया ये वाला topic फिर से समझा दो तो मैं एक दूसरे angle से उसको क्या कर दूँगा समझा दूँगा ठीक है पका ठीक है सर अब जखो अगर नहीं समझ में आएगा तो ये तो आपको ही operate और shutdown operate और shutdown को सबसे पहले मैं समझाता हूँ अगर आपने नाम समझ लिया ना बच्चो काम तो automatically समझ में आ जाएगा तो basically काम किस के अंदर चुपा हुआ है बच्चो नाम के अंदर उसका काम चुपा हुआ है अब operate का मतलब होता है क्या मैं business को continue चलने दू अभी मैं business को के business को बंद कर दू यह क्या है operate operate मतलब business को अभी चलने दो और shutdown क्या है business को बंद कर दू तो यहाँ पर क्या है हमारा जो business मैंने न बेटा वो confused हो गया है वो क्या हो गया है? confused हो गया उसके भिज़े में दिमाग नहीं समझ में आ रहा है, मतलब उसको एक चीज नहीं समझ में आ रही ही, कि मैं अपने बिजनस को अभी चलने दू, कि बिजनस को मैं अभी कुछ टाइम के लिए बंद कर दू, अब देखो बंद करना शटडाउन दो तरीके का हो सकता है, एक तो ह हो सकता है, टेंप्टरी, यह होता है, टेंप्टरी शटडाउन, कि कुछ समय के लिए मैंने बिजनस को बंद कर रहा है, उसके बात में continue कर लूँगा, जैसे कोविड की अगर हम बात करें, जब कोविड आया था, लॉकडाउन हुआ था, तो 3-3-4-4 महीने, 6-6 महीने तक ल नहीं operate कर रहा था, तो यहां पर आपको decision लेना है, कि क्या मैं business को चलने दू, या फिर इसको क्या कर दू, shutdown कर दू, तो देखो, क्या लिखा हुआ है, this point generally comes in the operation of the business, where the firm is indifferent, अब यहां पर company जो ना indifferent होई है, मतलब उसको समझ में नहीं आ रहा है, कि मैं अपने operations को continue करू, कि उसको shutdown कर दू, temporary, temporary shutdown करना है, permanent shutdown नहीं करना बच्चो, ठीक है, थोड़े समय के लिए बंद करना है, क्योंकि losses हो रहे थे, या माल लो, अभी हमारा season का time नहीं था, तो अभी हम उसको बंद कर देते, जब season का time आएगा, हम दुबारा से start कर देंगे, जैसे होता है, हमारे जैस तो shutdown cost is that cost which the firm incurs when it temporary shuts its operation, आपको पता है, जब company अपने business को बंद कर देती न, temporary, तब भी उसका कुछ ना कुछ क्या लगता रहता है, बच्यों, खर्चा लगता रहता है, अब सर ऐसा क्यों होता है, हमने तो business बंद कर रहता है, ताक कि हमारा खर्चा ना लगे, लेकिन फिर भ shutdown cost है यह आपकी बच सकती है, अगर आप business को चलने दोगे, अगर आपने business को बंद कर दिया, तो shutdown cost भी लगेगी, in addition to cost, shutdown cost includes the cost of, देखो shutdown cost में कौन-कौन से cost लगती है, in addition to fixed cost, बेटा fixed cost तो लगेगी, लगेगी, मानलो आपने temporary बंद कर रहा है, तो आपने जहाँ factory tent पे ले आपको पे करना पड़ेगा, shutdown cost includes cost of sheltering plant and equipment, तो जहाँ पर आपने plants and equipment को रख रखा है, मानका rent पे करना पड़ेगा, lay of expenses, लोगों को अगर आप निकाल रहे हो, जैसे मानलो आपके पास 1000 employees ते, उसमें से आपने 500 employees को निकाल दिया, कि भाई अभी थोटे time के लिए हम बंद कर इतन लोगों का हम salary नहीं उठा पाएंगे, तो उनको अगर आप एक दम notice देख अगर निकालते हो ना तो आपको उनको कुछ खर्चा देना पड़ता है, एक महीने की फिर भी salary पे करनी पड़ती है, ताकि उनको next job मिलने तक कम से कम उनका घर का खर्चा चलते रहे, employment and training of workers when the plant is restarted, मान लो अगर आपने 4-5 महीने business नहीं करा या 6 महीने तक उसको close करके रखा, तो बाकी के जो 500 employees है जिनसे आप काम नहीं करवा रहे थे, हो सकता है जब उनको दुबारा से आपको क्या करवानी पड़ जाए, training करवानी पड़ जाए, जब business start हुआ, हो सकता है, वो सब ठीक है, it occurs because of strikes, अब बिटा कभी कबार क्या हो जाता है, company में strike होगी, तो पता चला के company के तो भाई, factory एक एक महीने तक क्या है, बन पड़ी होई है, बात करते हैं, trade depression आ गया, trade depression क्या होता है, मान लो ठंडा पड़ गया business, business के अंदर कोई demand नहीं आ की, तो इसको हम क्या बोल worst situation में होता है, जब बहुत घंदी situation आगी, बच्चों एक रुपे की sale नहीं हो रही और खडचा इतना है, ठीक है, घर की भी सारी assets खतम हो गई, तो आपको business को क्या करना पड़ेगा, बन करना पड़ेगा, when business is not in situation to unsufficient return, जितना हम सोच रहेते, business उतना नहीं कमा पा रहा, to cover the risk involved, उसके अंदर जो risk है, उसके इसाब से वो कमा ही नहीं पा रहा, in case of shutting down the business, other companies में get a chance to establish their product, अब देखो न, अगर आपने shutdown कर दिया, तो उसके disadvantages क्या है, बच्चों उसके disadvantages क्या है, बेटा दूसरी companies को क्या हो जाएगा, वो अपना product establish कर लेंगे, in case of shutting down the business, other companies में get a chance, बाकी कि आपकी जो competitors उनको chance मिल जाएगा, कि आपने product को market में क्या कर लेंगे, establish कर लेंगे, आप लोग तो चलेगे, आप customer थोड़ी ना product को इस्तमाल करना बंद कर देगा, वो आपके पास नहीं, तो साथ वाली दुकान के पास जाएगा, ठीक है, इतने में साथ वाले जो दुका आपको like करना आता है, चैनल को subscribe भी करना है, ठीक है, और बाकी अगर पीछे के भी सारे lectures को देखना है, तो description box में link है, महां से आप क्या कर सकते हो, पीछे के सारे lectures को देख सकते हो, okay, once the skilled workers are discharged, आपने एक बार skilled worker को काम से निकाल दिया, it might be difficult to get experienced and skilled workers when the business is, आप मान लो, आपने किसी एक अच्छा काम करने वाला बंदा था, experience बंदा था, उसको आपने काम से निकाल दिया, आपका business अच्छा नहीं चल रहा था, अब भाई, आपने 6 महीने के बाच business start करा हो सकता है, वो बंदा आपके पास दुबारा से ना आय, वो दूसरी company में काम करने लग गया, अब एक experience बंदा ढूडने के लिए भी क्या लगती है, बेटा बहुत सारी marketing लगती है, है ना, अलग-अलग colleges में जाके campus placement होती है, recruitment, private agencies के पास जाना पड़ता है, बढ़िया बंदे मिलते, कहां है, risk of obsolence of plant and machinery हो सकता है, आपकी जो plant and machinery थी, एक साल से आपकी machinery, factory बंद पड़ी हो closing down business for limited period or specific activity में leave adverse impact on the economy, company, adverse impact on the company, और सली its reputation, बेटा, reputation कराब हो जाएगे, आपकी market में लोग बाग बोलेंगे, अपनी company से चला ही नहीं गई, company बंद करके चला गया, तो adverse impact पड़ता है, company की reputation के उपर, arrangement of finance for compensation, payable and retrenchment of unskilled workers, अब देखो, जो unskilled workers है, मानलो छोटा बंदा था आपके पास 10,000 रुपीस की उसकी job थी, तुटे लेबल पर काम करता था, तुबने एकदम से उसको बोल दिया कि भाई कल से मत आयू, तेरे काम की जुरुवत नहीं है, अब उसका रूटी पानी कैसे चलेगी घर की, हो सकता है, उसको job ढूँडने में time लग जाए, तो आप कम से कम उसको क्या करो, एक महीने की या दो महीने की salary, पे करके उसको फिर बोलो के भाई, अभी हमारा business नहीं चल रहा, तो आपको हम और नहीं पे कर सकते, आप अपने दूसरी जगा, job ढूँडन लो, इसको बोलते, retrenchment of unskilled workers, तो आपकी जेब से पैसा तो गया न, इब त companies advertisement क्यों करती है, इतनी advertisement आप देखते हो, YouTube पे, Facebook पे, advertisement क्यों होती है, ताकि आपके दिमाग में डालना चाहते हैं, कि यह हमारा product है, आप हमारे product को खरीदो, अब जब आप business ही नहीं करते, तो customers आपको भूल जाएंगे, अपनी memory से, when the business restarts, तो आपको heavy expenditure करना पड़ेगा, क operator shutdown का, और ध्यान से इसको देख लेना, because इसका क्या आजाता है, theory question भी आता है, plus इसका practical question भी आता है, तो इस वीडियो में तो मैंने आपको operator shutdown की क्या समझा दी, theory समझा दी, next वीडियो के अंदर आपको क्या देखेगा, बच्चों, एक practical question देखेगा, ध्यान से कर लेना उसक Okay, चालों, Bye-bye